आप में से बहुत सारे नए यूट्यूबर्स ऐसे होते हैं जिन्हें अपने youtube channel ki category सिलेक्ट करना नहीं आती है या चेंज करना नहीं आती है या वो गलत category सिलेक्ट कर लेते हैं, जिस वजह से उनकी यूट्यूब वीडियो राइट ऑडियंस के पास नहीं पहुंच पाती है, रैंक नहीं कर पाती है, जिस वजह से उनकी वीडियो पे व्यूज नहीं आता है। तो अगर आप कितनी भी वीडियो डालते हो, अगर आपकी category सही तरीके से सिलेक्ट नहीं है, आपको सिलेक्ट करना नहीं आती है, चेंज करना नहीं आती है, तो कभी आपकी वीडियो रैंक नहीं करेगी, आपकी वीडियो पे व्यूज नहीं आएगा। तो category बहुत टाइप की होती है, तो इन category को कैसे सिलेक्ट करते हैं, आप अपने youtube channel ki category kaise change कर सकते हो, ये सिलेक्ट कर सकते हो, ये सही category क्या है कैसे आप पता कर सकते हो, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। आपको कहीं पर भी ऑप्शन नहीं मिलेगा, ना ही वाईटी स्टूडियो मिलेगा category सिलेक्ट करने का, ना ही आपको यूट्यूब में मिलेगा, ठीक है। तो category सिलेक्ट करने के लिए हमें क्रोम से category सिलेक्ट करना पड़ती है। अगर आप वाईटी स्टूडियो से category सिलेक्ट या चेंज करते हो तो सिर्फ आप एक वीडियो की कर सकते हो, पूरे चैनल की आप नहीं कर सकते। यहां पर आपको category सिलेक्ट करने का ऑप्शन तो मिलता है, लेकिन यहां पर सिर्फ आप एक वीडियो को कर सकते हो। हमें तो पूरे चैनल की category सिलेक्ट करना है, पूरे चैनल की category change करना है, तो वो कैसे करेंगे, उसके लिए इस वीडियो को आपको Like कर देना है, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, नीचे आपको एक प्यारा सा कमेंट जरूर करना है, ठीक है। तो मैं आपको ए टू जेड गाइड करने वाला हूं, सब कुछ मैं आपको समझाने वाला हूं, बस इस वीडियो को आपको एंड तक देखना है। सबसे पहले आपको करना क्या है, आपके मोबाइल में जो क्रोम ब्राउजर है इसको आपको ओपन कर लेना है। अब क्रोम ब्राउजर को ओपन करने के बाद यहां पर आपको लिखना है youtube dot com, ठीक है, इतना आपको यहां पर टाइप करना है। अब जैसे ही आपका youtube dot com यहां पर यूट्यूब ओपन हो जाएगा, इसके बाद आपको यहां पर क्या करना है, अपने लोगो पे क्लिक करना है और जो भी आपका youtube channel है उसको यहां पर आपको स्विच कर लेना है, ये यहां पर आपको लॉगिन कर लेना है, जो भी आपका youtube channel पर आप category सिलेक्ट करना चाहते हो। तो मेरा youtube channel ये है, मैं इस पर सिलेक्ट करना चाहता हूं, तो मैंने यहां पर इसको स्विच कर लिया है। अब इस टैब को आपको इस तरीके से क्लोज कर देना है और न्यू टैब पर जाना है। अब यहां पर आपको टाइप करना है studio dot youtube dot com, ठीक है, इतना आपको टाइप कर लेना है। अब इतना आप टाइप कर लोगे तो आपका जो वाईटी स्टूडियो होगा वो यहां पर ओपन हो जाएगा। यहां पर कंटिन्यू टू स्टूडियो का ऑप्शन आएगा, ठीक है, उस पर आप क्लिक करके ऐसे इंटरफेस पे आ सकते हो। अब यहां से आप अपनी चैनल की category change करोगे या सिलेक्ट करोगे, ठीक है, तो उसके लिए आपको करना क्या है, यहां पर आपको थोड़ा सा जूम करना है, ठीक है। अब जूम करने के बाद यहां पर आपको एक सेटिंग का आइकन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। अब इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहां पर क्या करना है, बहुत सारे आपको यहां पर ऑप्शन मिल जाएंगे, ठीक है। यहां पर आपको जाना है अपलोड डिफॉल्ट पर, ठीक है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब इस पर क्लिक करने के बाद यहां पर आपको एक एडवांस सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पे आपको क्लिक करना है। अब इस पे क्लिक करने के बाद यहां पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। यहां पर आपको एक category का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। यहां पर आप देखोगे category का ऑप्शन हो जाएगा। अगर आपने सिलेक्ट नहीं किया होगा तो यहां पर आपका इस तरीके से नन दिखाएगा, ठीक है। अगर आपने सिलेक्ट की होगी कोई category तो आपकी सारी category यहां पर आ जाएंगे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि यहां पर आप राइट category कैसे सिलेक्ट कर सकते हो, क्योंकि बहुत सारे लोग यहां पर category में कंफ्यूज हो जाते हैं और वो अपने youtube channel की गलत category सिलेक्ट कर लेते हैं, जिस वजह से उनकी वीडियो रैंक नहीं कर पाती है। तो यहां पर आपको साफ साफ बताया जाता है कि भैया जिस भी category का आपका चैनल है, जो भी आप कंटेंट बनाते हो उसकी एक आपको category मिल जाएगी, ठीक है। अगर आप कॉमेडी की वीडियो बनाते हो तो कॉमेडी मिल जाएगा, ठीक है। अगर आप एजुकेशन की वीडियो बनाते हो तो एजुकेशन आपको मिल जाएगा। इंटरटेनमेंट की वीडियो बनाते हो तो इंटरटेनमेंट की मिल जाएगा, ठीक है। अगर आप कोई फिल्म की वीडियो बनाते हो तो आपका यहाँ पर फिल्म एंड एनिमेशन मिल जाएगा। गेमिंग का, हाउ टू स्टाइल का, अगर आप हाउ टू से रिलेटेड वीडियो बनाते हो, कोई भी हाउ टू आपका कंटेंट है तो हाउ टू स्टाइल का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है।
अगर आपका म्यूजिक का चैनल है तो आप यहाँ पर सॉन्ग गाते हो या कवर सॉन्ग के ऊपर कुछ भी करते हो तो म्यूजिक मिल जाएगा, ठीक है। ज़्यादा का जो category होती है कॉमेडी, एजुकेशन या कॉमेडी यहाँ पर एंटरटेनमेंट होती है, ठीक है। एंड इसके बाद यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा मोस्ट पॉपुलर category होती है वो होती है हमारे साइंस एंड टेक्नोलॉजी। अगर आप किसी भी टेक से रिलेटेड वीडियो बनाते हो, चाहे वो INSTAGRAM से रिलेटेड हो गया, चाहे फेसबुक से रिलेटेड हो गया, चाहे कोई मशीन से रिलेटेड हो गया, चाहे कोई मोबाइल से रिलेटेड हो गया, चाहे यूट्यूब टिप्स हो गया, चाहे वेबसाइट हो गया, चाहे ब्लॉगिंग हो गया, कुछ भी आपका यहाँ पर कोई ऐसे टेक से रिलेटेड वीडियो बनाते हो तो आपको साइंस एंड टेक्नोलॉजी करना है, ठीक है, जिसमें आप थोड़ी सी टेक्नोलॉजी बता रहे हो या थोड़े से आप साइंस के बारे में बता रहे हो, ठीक है, तो आपको वो करना है। अगर आप यहाँ पर अर्निंग अर्निंग भी बता रहे हो तब भी आपको ये category करना है, ठीक है। तो यहां से आप अपने हिसाब से category सिलेक्ट कर सकते हो। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, सेव का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो कोई भी category आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो, इसके बाद आप यहाँ पर सेव कर सकते हो। अगर आपको दोबारा से यहाँ पर एडिट करना है, ठीक है, तो दोबारा से भी आपको यहाँ पर सेटिंग पे जाना है एंड फिर से आपको यहाँ पर अपलोड डिफॉल्ट पर जाना है और अपलोड डिफॉल्ट पर जाने के बाद फिर से आपको वही प्रोसेस कर देना है। यहाँ से आप जितने चाहो उतनी category आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो। तो मेरी यहाँ पर ये वाली category, इसको मैंने सिलेक्ट कर लिया और मैं यहाँ पर सेव कर दूंगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने youtube channel ki category change भी कर सकते हो, सिलेक्ट भी कर सकते हो और सही category आप अगर करोगे तो आपकी जो सारी चैनल की जो वीडियो होंगी उन पर जो category होगी, जो भी आप अपलोड करोगे तो ऑटोमेटिक जो category आपने सिलेक्ट की होगी वो आ जाएगी, ठीक है। अगर आपने काफी सारी वीडियो अपलोड कर दी है और उनकी category अगर चेंज नहीं हुई है, क्योंकि यहां से अगर आप सिलेक्ट कर लोगे तो आपकी ओल्ड वीडियो की जो category होगी वो ऑटोमेटिक चेंज नहीं होगी, तो उसको आपको यहाँ पर वाईटी स्टूडियो में जाना है, ठीक है। अब जो भी आपकी वीडियो, जैसे मैंने ये वाली वीडियो अपलोड की है, आपको क्या करना है, जिस भी वीडियो की आपको category change करना है, आपको सिंपल यहाँ पर वीडियो पे क्लिक करना है, यहाँ पर आपको एडिट पे क्लिक करना है। एडिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको मोर ऑप्शन पे जाना है एंड इसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा category का, यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो जो भी आपकी पुरानी वीडियो पड़ी हुई है, ठीक है, क्योंकि उनकी category वही सेम रहेगी। यहाँ पर आपको मैनुअल करना पड़ेगा। अब category के सेटिंग करने के बाद जो भी आप वीडियो अपलोड करोगे उसकी category आपने जो सिलेक्ट की होगी वही आएगी, ठीक है। तो ये चीज आपके समझ में आ गई होगी। category सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर सेव कर देना है, आपकी यहाँ पर वीडियो की भी category change हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने youtube channel ki category change कर सकते हो, अपने वीडियो की category change कर सकते हो। अपने हिसाब से आप category रखोगे तो आपकी जो वीडियो होगी वो राइट ऑडियंस के पास जाएगी। तो बस गाइस आज की वीडियो में इतना ही। I hope आपकी वीडियो समझ में आ गई होगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को Like कर देना, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं next video. Thanks for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।